जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, बैकुंठ चतुर्दशी का सबसे अधिक महत्व माना जाता है क्योंकि इस दिन हरि और हर के मिलन का दिन माना जाता है। श्री हरि विष्णु और भगवान शंकर के मिलन का दिन माना जाता है। इस दिन चौदह दीपकों का सबसे ही अधिक महत्व बताया गया है। अगर आप इस प्रकार ये चौदह दीपक जला लेते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में चमत्कार होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि इस दिन देखिए बारह बजे हरि और हर के मिलन का दिन माना जाता है। तो आपको साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे तक इस उपाय को कर लेना है। अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी चल रही है, यानी आपके बच्चे अगर पढ़ाई में कमज़ोर है, चश्मा लगा हुआ या शारीरिक तौर पर कोई भी कमी है आप में है, आपके घर परिवार में किसी भी सदस्य के साथ कोई भी परेशानी चल रही है, तो आप इस उपाय को जरूर करें। इस उपाय को आप अपने आंखों से मतलब चमत्कार देख सकते हैं। अगर आप पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ इस उपाय को करें तो आप अपनी आंखों से ही इस चमत्कार को देख सकेंगे। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस उपाय को आज के रात आपको साढ़े ग्यारह बजे के बाद मतलब कर लेना है, यानी बारह बजे तक आपको इस उपाय को कर लेना है। आपको चौदह दीपक तैयार करने हैं और आपको चौदह दीपक मतलब घी के घी के ही तैयार करने हैं और सभी में आपको लंबी बाती लगानी है, लेकिन एक दीपक में आपको गोल बाती लगानी है, यानी तेरह दीपकों में आपको लंबी वाली बाती लेनी है और एक दीपक में आपको गोल बाती लेनी है। दोस्तों, आपको मतलब साढ़े ग्यारह बजे के बाद ही ये दीपक जलाने हैं। आप एक थाली में इन सभी दीपकों को रख लें, सभी में आपको घी मतलब भर लेना है सभी दीपकों में, और आपको अपने जितने भी घर परिवार के सदस्य हैं सभी को उन दीपकों के दर्शन कराने हैं। यानी जब आप दीपक प्रज्वलित करते हैं, उन दीपकों को जलाकर थाली में रखकर, अगर आपका बच्चा अगर चश्मा पहनता है तो चश्मा उतार के आपको मतलब उन बत्तियों का दर्शन कराना है, दीपकों का दर्शन कराने हैं। यानी घर परिवार के सभी सदस्यों को उन दीपकों के दर्शन करने हैं। और उसके बाद आप अपने घर में मतलब जहाँ पर आपका मंदिर है वहाँ पर एक दीपक, जहाँ पर आप अपना जल रखते हैं यानी रसोई में जहाँ पर पानी रखा होता है जलाशय के पास, वहाँ पर एक दीपक जलाना है। अगर आपके घर में आंवला है, तुलसी है, केले का वृक्ष है, तो आप उनके नीचे भी एक एक दीपक रख सकते हैं। नहीं तो आप थाली में ही सारे दीपकों को अपने घर की बालकनी में या तुलसी के पौधे के मतलब पास या अपने जो घर के जो मेन दरवाज़ा है एक दीपक उसके बाहर, मतलब आपको सभी दीपक जला देने हैं। चाहे तो आप थाली में ही रहने दें या आप सभी मतलब जगह पर रख सकते हैं।
इस तरह से आपको दीपक जलाने हैं। और दूसरे दिन जब वो दीपक शांत हो जाते हैं तो जो दीपक का जो मतलब नीलांजन होता है, जो काला काला सा होता है, वो आपको थोड़ा सा ले लेना है और उसको कच्चे दूध में मतलब दूध में कच्चा दूध हो चाहे उबला हुआ दूध हो, थोड़ा सा दूध लेना है आपको, उसमें उसको घोल लेना है। अगर वो दूध अगर केसरी रंग का हो जाता है, तब आपको उस दूध को जिस भी व्यक्ति के साथ परेशानी चल रही है, चाहे आपके बच्चे के साथ चल रही है, पढ़ाई में कमज़ोर है, शारीरिक तौर पर बीमार रहता है, तो उनको एक एक चम्मच मतलब थोड़ा सा पिलाना है, आप खुद भी पी सकते हैं अगर वो दूध केसरी रंग का हो जाता है। देखना, अगर आपने पूरे विश्वास श्रद्धा से मतलब ये दीपक जलाए हैं तो आप खुद ही अपने आंखों से चमत्कार देखेंगे। वो दूध आपको केसरी दिखाई देगा और उस दूध को अपने घर परिवार में सभी को थोड़ा थोड़ा सा पिला दें। देखना जितनी भी आपके जीवन में परेशानी चल रही है, शारीरिक तौर पर, मानसिक तौर पर, वो अवश्य ही दूर होंगी। दोस्तों, बैकुंठ चतुर्दशी का सबसे ही अधिक महत्व माना जाता है, तो इस दिन इन चौदह दीपक का महा उपाय आप जरूर करें, अपने आंखों से इसका चमत्कार देखें। निश्चित ही आपके जीवन की सब परेशानी हरिहर की कृपा से अवश्य ही दूर होंगी। दोस्तों, इस उपाय को करें, लाभ प्राप्त करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।